धरातल पर आम आदमी पार्टी का अहंकार चकना चूर हो गया है स्वगोशित कट्टर इमानदार का किरदार धारदार तत्यों के साथ पूरी तरह तारतार हो गया है इस हमानने बात नहीं है देखे जिस प्रकार से उन्होंने जमानत के लिए नहीं ये बात हम ऐसे नहीं करें उन्होंने तो सीधे सीधे अपनी अभिरक्षा को ही यानि अपनी हिरासत को ही चुनावती दी थी अहंकार ये था कि मुझे छूट नहीं चाहिए मुझे दूसरे को गलस साबित करना इसलिए मैंने कहा कि वह अहंकार चूर चूर हो गया है क्योंकि मानी न्यायले ने जो अभी मीडिया में प्राप्त सूचना उसके अनुसार यह बिंदुस पश्ट का है कोर्ट क्लारिफाइज डैट दा पेटीशन इस फॉर डिसाइडिंग दा अरेस्ट इस इलीगल क्योंकि उन्होंने तो सीधे यह कहा था कि अरेस्ट ही इलीगल है यानि वो जमानत मांगी नहीं रहे थे और इतनी बड़े अहंकार के साथ वो आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे थे दूसरा विशह बहुत इस पष्ट मैं आपके सामने उद्धर्द करना चाहता हूँ बार बार हम लोग कहते थे साक्षे जाँच एजनसी उन्हें दिये हैं और वो नियाले के समकष हैं न हमारे पास हैं न किसी अन्य के पास हैं इसलिए उस पर बयान बाजी निरर्थक है इस पष्ट रूप से कोड कह रा है कि जो साक्षे दिये गए उस से प्रतीत होता है कि वह नीती बनाने में बाकाईदा conspired the excise policy और फिर लिखा हुआ है was involved in the formulation of the excise policy and used the proceed of crime यानि वो नीति निर्दारण में मुक्छ करता धरता थे और उससे प्राप्त चीज को अवांचित अपराधिक चीजों में प्रयोग किया गया यानि वो नीति को बनाने मुक्छ सुत्तधार थे और फिर उसके बदले में धन प्राप्त करने में अपनी दूसरी भूमी का यानि आम आदनी पार्टी के सयोजक के रूप में करता धरता थे उसके उपरान मानी नियाले ने एक और गंभीर observation दिया है court says doubting grant of the pardon of the approver amounts to casting aspersion and judicial process अर्थात किसी को जमानत दी गई या नहीं इस पर टिपनी करना सीधे सीधे न्याय पालिका के उपर टिपनी करने के समान है भाई अगर आप देखें तो इसी आधार के उपर अभी संजे सिंग जी को तो बेल मिली है आप इस धंग से राजनेतिक आधार के उपर कोर्ट के निर्णेओं की के उपर समीच्छा आख्षेप और कटाक्ष नहीं कर सकते हैं इसके आगे और इस पश्ट रूप से कहा गया है यह बहुत महत्पूर्ण प्रेक्षण है इस वेरी सिगनिफेट अब्जवेशन बाई दा हाई कोड कि किसको टिकट दिया गया किसने एलेक्टूरल बॉंड लिया इस विशे का कोड की प्रोसीडिंग से कोई लेना देना नहीं है और थाथ जो एक कानूनी विशे को वह राजनेतिक विशे बताने का प्रयास कर रहे थे अब देखिये एक और बिंदू पे कहा है ये इंवेस्टिगेटिण एजेंसी अडर दे क्रिमिनल जुरिस्पूर्जिंस कांट न इडरिक्टेड तो कंड़ क्रण दे इन्वेस्टिगेशन अश पर कनविनियन्स ऑफ परसन जो बार बार कहते थे कि एडी हमें ये बताए कि इस तरीके से मुझे जवाब देना या उस तरीके से मुझे इस कैपसिटी में बुलाए जा रहा है इस कैपसिटी में बहुत इस पश्ट का आए कि आरोपी को ये अधिकार नहीं है किसी वेक्टी को कि वो ये तै करे कि नियमों कि प्रावधानों या किस प्रक्रिया के तहट अथवा किस रूप में जाच एजनसी उससे जाच करना चाह रही है अगला बिंदू और गंभीर है The court won't lay down different categories of law One for common citizens and other granting special privilege to chief minister आम आदमी party पुना अंडरलाइन करके कहता हूँ आम आदमी party के तथा कथित आम आदमी मुक्च मंतरी के बारे में इस पष्ट रूप से मानी नियाले कह रहा है कि सामान ने यानि आम आदमी के लिए एक नियम और आम आदमी party के मुक्च मंतरी के लिए दूसरा नियम यानि नाम तो आम दीवान आम और चाहते हैं कि डील किया जाए दीवाने खास की तरह तो ये खासो खुसूस खासियत पूरी तरीके से खारिच कर दी गई कोर्ट के दौरा पुना मैं कहना चाहता हूँ ये सबसे महत्पून बात है ये वही थे जो नाना प्रकार की चीज़े कहते थे मैं बंगला नहीं लूँगा मैं गाड़ी नहीं लूँगा मैं टोपी पहनूँगा मैं सिकूर्टी नहीं लूँगा बगरा बगरा जबकि मैं सारी बाते कह रहा हूँ ये सारी चीज़े आवशक्ता होती है सुरक्षा क्या आवशक्ता होती है परन्तु ये जो आम आदमी का चोला था वो पूरी तरीके से धराशाई हो गया चूंकि वो खुद एक खास टीटमेंट चाह रहे थे इसके उपरान कोट कहता है कोट on necessity of arrest जो उन्होंने कहा कि क्यों उनको हिरासत में लेना चाहिए ED was in process of enough material which has led to arrest of केजरिवाल non joining of investigation by केजरिवाल delay caused by him was also impacted those in the judicial custody अर्थात उनका बार बार ED के संबन को दरकिनार करना जवाब देने से मना करना यह गलत था और परयाप्त material उपलब्द था उनसे पूश्तास और जाच करने के लिए दूसरा एक गंभीर बात कही गई जो बार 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 नियाईक प्रिक्रिया को राजनेतिक रंग देने का प्रयास और उसके उपर राजनेतिक आक्षेप करने का प्रयास है उस पर कोटने साफ कहा है Judges are bound by the law not by the politics आप उसमें राजनीति करना चाहते हैं आप लगातार नो-नो संबन डिले कर रहे थे चुँकि आपको पता था कि लोकसभा का चुनाव आने वाला अनायास नहीं आने वाला था इस कार्थ ये हो गया कि आप नियाईक प्रिक्रिया को राजनेतिक दहलीज तक ले जाने का कारे आप कर रहे थे कोर्ट ने इस पस्ट का आए किसी भी प्रकार की राजनेतिक गद्विरी से नियाईक प्रिक्रिया प्रभावित होने वाली नहीं है अर्था टाइमिंग वाली बात ध्वस्त हो गई देन उसके आगे और उससे गंभीर बात कही है पॉलिटिकल कंसीडरेशन्स कांट बी ब्रॉट बिफोर कोर्ट अफ लॉग जो इस प्रकार की बात कहना कि चुनाव आ रहा है वैसे तो ये लोग इस बात के बड़े आद्वतन शरारती है याद करिए 2019 के लोकसभा से पहले कॉंग्रेस पार्टी के नेतावी वकील का चोला होड का शिराम जन्मुमी के मुद्धे पर भी यही कह रहे थे कि चुनाव आ रहा है तो इसको बाद में करिए आज भरष्टाचार के मुद्धे पर चुनाव आने की बात पर कही तो कोर्ट साफ साफ कह रहा है कि कि किसी भी प्रकार का राजनेतिक संदर्भ न्यायले के समक्ष देना उचित नहीं है इसके उपरान कोर्ट कहता है कोर्ट are concerned with the constitutional morality not the political morality कोर्ट साफ कहता है कि यह जो आप तथा कतित अपनी नेतिकता राजनेति का बात करते हैं इससे कोर्ट को कोई मतलब नहीं है वो केवल hardcore facts के बारे में कहता है आगे की बात और भी गंभीर है जो कहते थे चमनी नहीं मिली इस पॉइंट में मनी नहीं कहता है this court holds that ED was able to place enough material statement of the approvers and their own candidate stating that was given to for Goa elections it completes the chain regarding the money sent for Goa elections जानी जब उनके स्वयम के प्रत्याशी ने यह बयान दिया है कि उसको इसी इस प्रकार का धभन इसी स्रोथ से प्राप्ट हुआ है तो यह प्रथम दिश्टेया इस संदेख की पुष्टी करता है कि पैसा कहां से है जो कहते थे चवणी नहीं मिली अब चवणी नहीं वो करोणों का ट्रेल मिल रहा है इसलिए हम यह बात साफ कहना चाहते हैं कि इंडिया अगेंस करप्षन की अन्ना क्रांती से शुरुआ हुआ अंदोलन आज के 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 में तबदील हो गया है यानि केजरी करप्षन क्रांती में तबदील हो गया है एक दशक के अंदर इतना बड़ा पराभाव संभावता भारत की राजनीत में कभी देखने को नहीं मिला होगा और इसी के साथ एक बात और साफ हो गई है ये तथा कतित इंडी गठबंदन के नेताओं ने उसी अमरीला मैदान में जहां इंडिया अगेंस करप्षन की करांती हुई थी वहां जिस करप्षन को लेकर रैली की थी अब साफ हो गया कि केजरिवाल जी विगत 30-35 वर्षों से जेल के अंदर बाहर जाने का जो क्रम चल रहा था वो तमाम नेता शी लालू प्रसाद यादव जी से लेके शुबू सोरेंजी से लेके डीम के के नेता करणा निधी कनीमो जी एराजा से लेके अन्यान नेताओं से रत्ती भर भी अलग नहीं है नियाईक दृष्टी से वो ठीक उतने ही दोशी हैं जितने नेताओं के साथ आज खड़े थे तो आप सोचिए वो कहां से कहां खड़े हो गए और उस्यादा गंभीर बाती है आज आपने देखा कि तन मूल कॉंग्रेस के सांसत जो की पश्यम बंगाल में हुई हिंसा को कवर फायर देने के लिए चुनाव आयों के पास गए थे तो उनको बचाने के लिए ये मौसेरे भाई आम आदमी पार्टी वाले उनको कवर फायर देने के लिए गए थे अर्थाग इन पार्टियों का चेहरा और चरित्र पूरी तरीके से उजागर हो गया है जब ये साफ साफ कहा जा सकता है कि आज जो कुछ हुआ है इसने भारत की राजनीती में जन सामाने के लिए और भारत के प्रबुद्ध नागरिकों के लिए एक प्रशन छोड़ा है कि कई बार ये नई राजनीती के प्रयोग का च्छलावरन लेकर जो लोग आते हैं उनकी अंदरूनी हकीकत क्या होती है ये पूरी तरीके से आज साफ साफ सब के सामने आ गया है अब इस पश्ट रूप से इस विशे को लेकर चूंकि स्री केजरिवा जी दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं तो इस संदर में हमारे पास हमारे साथ सज्देवा जी जो दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष हैं वो इस संदर में अपना विचार रखेंगा धन्यवत भाई सब भूल गए केजरिवाल कि जिन्दगी में जब आप चोरी करते हैं तो उससे कई गुना जैदा आपको उसी जिन्दगी में चुकाना पड़ता है आज दिल्ली के करोडों लोगों की तरफ से